लोकडाउन के दौरान एक और तस्वीर दिल को जग जोड़ देने वाली सामने आई है जी हां घंटू वृध बिमार पिता को लेकर सड़क पर मदद मांगता रहा एक वेक्ती लेकिन किसी ने भी इसकी मदद नहीं की आई ये दिखाते हैं आपको कि किस तरह से अपने बिमार पिता को लेकर ये वेक्ती मदद की गुहार लगा रहा था घटना तपसिया के क्रिश्टोरफ रोड इस्थित वरिंदावन अपार्टमेंट की है घटना को लेकर उग्त वेक्ती ने पुलिस से मदद मांगी लेकिन देर रात तक उसे अपार्टमेंट के बाहर खड़ा रहन पड़ा अपार्टमेंट के गेट के बाहर बैरिकेट क्यों लगाया गया ये पुलिस की ओर से सपष्ट नहीं किया गया है जानकारी के अनुसार सोमवार की शाम पांच बजी एक वेक्ती अपने बीमार वृधि पिता को लेकर डायलिसिस कराने के लिए मुकुंदपुर के एक अस्पताल में गया था रात दस बजे जब वह अपनी कार से पिता को लेकर घर पहुचा तो अपार्टमेंट के बाहर सड़क को बंद पाया पुलिस ने सड़क को बैरिकेट के जरीए पूरी तरीके से बंद कर दिया था अपार्टमेंट के अंदर जाने वाली तीनों ग मैडिसिन घर पे पड़िवी है दस मैडिसिन मुझे दे नहीं है इसको और ये आदमी आज मर जाएगा तो कौन जिन्मेतारी लेगा प्लीज आप इसका जबाब दीजे वैक्ति ने अपने वीडियो में बताया है कि उनके अपार्टमेंट के अंदर कोई भी कोरोना संदिक्ध मरीज नहीं मिला यहां तक कि आसपास के इलाके में भी कोई कोरोना का मरीज नहीं है ऐसे में पुलिस ने क्यूँ उनके अपार्टमेंट में जाने वाले रास्ते को सील कर दिया यह समच से परे है पुलिस जवारा अपार्टमेंट के गेट के बाहर बैरिकेटिंग किये जाने का कई लोगों ने विरोध किया विरिंदावन के अपार्टमेंट के रहने वाले एक व्यक्ति ने बताया कि अपार्टमेंट के लोगों को कोई जानकारी दिये बगैर ही इलाके के सड़क को सील कर दिया गया